अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel table treat. कैसे हैं आप सब? I hope सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी जो मैं आपसे शेयर करूंगी वो है tuti frutti tea cake, जो कि हम घर बनाएंगे विदाउट oven, जिसको बनाना बहुत ही इजी है। मैं आपसे बहुत ही सिंपल रेसिपी शेयर करूंगी, आप इसको इजीली घर में बना सकते हैं। tuti frutti tea cake बनाने की रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम एक बोल में थ्री टेबलस्पून tuti frutti लेंगे और उसमें हम वन टेबलस्पून मैदा ऐड करेंगे। मैदे से हम tuti frutti की अच्छे से कोटिंग कर लेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है, इससे जो tuti frutti है वो केक के नीचे नहीं बैठती, ये अपनी जगह पे ही स्टिक रहती है। अब हम एक बोल में 150 ग्राम बटर लेंगे। बटर को हम बीटर की हेल्प से अच्छे से बीट कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप इसको विस्कर की हेल्प से भी बीट कर सकते हैं। बटर को हम इतना बीट करेंगे कि एक क्रीमी सा टेक्सचर आ जाए। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बटर कितना क्रीमी रेडी हो गया है। अब हम इसकी सारी साइड्स को अच्छे से क्लीन कर लेंगे। साइड्स को अच्छे से क्लीन करने के बाद फ्रेंड्स, अब हम इसमें half cup powdered sugar add करेंगे। चीनी हम ग्रेजुअली ऐड करेंगे, इसको हम टू पार्ट्स में करके ऐड करेंगे। अब हम इसको अच्छे से बीट कर लेंगे। अब हम इसमें जो बाकी चीनी थी वो ऐड कर देंगे और इसको हम थ्री मिनट्स के लिए अच्छे से बीट करेंगे। अब हम इसमें टू एग्स ऐड करेंगे। एग्स को हम वन बाय वन करके ऐड करेंगे। अब हम इसमें दूसरा एग ऐड करेंगे और इसको हम इतना बीट करेंगे कि जो बैटर है अच्छे से fluffy बन जाए। अब हम इसकी सारी साइड्स अच्छे से क्लीन कर लेंगे। साइड्स को क्लीन करने के बाद अब हम इसको तीन मिनट के लिए दोबारा से बीट करेंगे कि एक स्मूदी सा टेक्सचर बन जाए। बैटर को हमने बहुत ही अच्छे से बीट कर लिया है। अब हम इसमें वन कप मैदा ऐड करेंगे। मैदे को मैंने अच्छे से स्ट्रेन कर लिया था। अब हम इसमें one teaspoon baking powder add करेंगे और इसको हम स्पैचुला की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपने इसको बहुत ही केयरफुली फोल्ड करना है।
फ्रेंड्स, आपने इसको इतना मिक्स करना है कि एक स्मूदी सा टेक्सचर बन जाए। केक का जो बैटर है वो लम्स फ्री होना चाहिए, इसमें कोई भी लम्स नहीं आने चाहिए। आपने इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। बैटर हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें tuti frutti ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, tuti frutti ऐड करने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। tuti frutti को हमने केक के बैटर में अच्छे से मिक्स करना है। बैटर बहुत ही क्रीमी रेडी हुआ है। tuti frutti हमारी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब यहाँ मैंने एक बेकिंग पैन लिया है और उसको बटर से अच्छे से ग्रीस कर लिया था और उसमें मैंने बटर पेपर को अच्छे से सेट कर लिया है। बटर पेपर को सेट करने के बाद अब हम इसमें जो केक का बैटर है वो अच्छे से डाल देंगे। फ्रेंड्स, आपने बहुत ही केयरफुली जो बैटर है इसमें डाल देना है। सारे बैटर को अच्छे से डालने के बाद अब हम इसको स्प्रेड कर लेंगे। सारे बैटर को हमने इवनली स्प्रेड करना है कि जो बैटर है वो लेवल में आ जाए। अब हम इसको थ्री टाइम्स के लिए अच्छे से टैप करेंगे। इसमें जो एयर बबल्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगे और इसमें हम tuti frutti को ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, बेकिंग के लिए हमारा tea cake ready है। यहाँ मैंने एक पैन में स्टैंड रखा था और उसको कवर करके 15 मिनट के लिए प्री हीट कर लिया था। अब हम इसमें केक का जो टिन है वो रखेंगे और इसको कवर करके 40 मिनट के लिए लो फ्लेम पे केक को बेक कर लेंगे। फ्रेंड्स, 40 मिनट के बाद हमारा केक देखें कितना अच्छे से रेडी हो गया है। अब हम इसमें टूथपिक डालकर देखेंगे, अगर ये क्लीन होगी तो केक हमारा रेडी हो जाएगा। टूथपिक अच्छे से क्लीन है, केक हमारा रेडी है। अब हम इसको अनमोल्ड करेंगे। इसकी सारी साइड्स को अच्छे से क्लीन कर लेंगे कि जो केक है इजीली हमारा अनमोल्ड हो जाए। अब हम इसका बटर पेपर रिमूव कर देंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसका कितना अच्छा लाइट गोल्डन कलर आया है। केक बहुत ही soft और स्पंची रेडी हुआ है।
अब हम इसको स्लाइसिस में कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये कटिंग में भी बहुत ही soft है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, केक बहुत ही soft और स्पंजी रेडी हुआ है। आप इस recipe को ऐसे ही फॉलो कीजिएगा, आपका केक भी बहुत ही soft और स्पंजी रेडी होगा। tea cake को आप फ्रेंड्स एयर टाइट बॉक्स में स्टोर भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इसका टेक्सचर कितना ही अच्छा है। ये सेम बेकरी स्टाइल में रेडी हुआ है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये recipe कैसी लगी, आप मुझे इसका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आप अपनी फैमिली को चाय के साथ सर्व करें, ये उनको बहुत पसंद आएगा। फ्रेंड्स, अगर ये recipe आपको अच्छी लगी तो इसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इंशाल्लाह हम फिर मिलेंगे एक न्यू recipe के साथ। टिल then, अल्लाह हाफिज़।